मैं अपने छोटे मिट्ठू के लिए छोटा अमरूद ले आया हूँ, अब घर चलें। मेरे लिए तो कुछ लाए नहीं आप, अपने बेटे की बहुत चिंता है, आपके लिए भी ले आया हूँ। ये देखो लाल मिर्ची, आप लाल मिर्ची खा लें, फिर हम जाते हैं। हरियाली ने अभी लाल मिर्ची खाना ही शुरू किया था कि पेड़ का एक डगाल तोता और तोती दोनों पर गिर जाता है। तोता और तोती वहीं मर जाते हैं। घर में बैठा छोटा मिट्ठू शाम तक अपनी मम्मी पापा का इंतजार करता है। शाम तक उसके मम्मी पापा लौट कर नहीं आते तो छोटा मिट्ठू डरने लगता है। मम्मा, मम्मा, पापा, मुझे डर लग रहा है, आप अभी तक क्यों नहीं आए? फिर वहाँ एक तोता आता है और छोटे मिट्ठू से कहता है, मिट्ठू, छोटे मिट्ठू, आपके मम्मी पापा मर गए हैं, अब वो कभी लौट कर नहीं आएंगे। ये सुनकर वो छोटा मिट्ठू रोने लग जाता है और तोता वहाँ से चला जाता है। मम्मा, आप मुझे छोड़ के चली गई, मैं बहुत छोटा हूँ, मैं आपके बिना कैसे रहूँगा। रात हो जाती है। वो रात छोटा मिट्ठू बहुत डरता है। वो डर के मारे अपने घोंसले में ही छिप कर बैठा रहता है। वह हो जाती है। फिर वो अपने घर से निकलता है। वो अपने पड़ोसी कौवे के पास जाता है। अंकल, अंकल, मेरे मम्मी पापा मर गए हैं, रात अकेले मुझे बहुत डर लग रहा था, आप मुझे अपने साथ अपने घर में रख लें। पागल तोते के बच्चे, एक कौवा कहीं तोते के बच्चे को रख सकता है? जाओ जाओ अपने घर जाओ। रोता हुआ छोटा मिट्ठू वहाँ से चला जाता है। फिर छोटा मिट्ठू कबूतर के पास जाता है। अंकल, अंकल, मेरे मम्मा पापा मर गए हैं, मैं दिन तो गुजार लूंगा, लेकिन मुझे रात से बहुत डर लगता है, प्लीज आप मुझे अपने घर में रख लें। बेटा, मेरा भी तुम्हारे जैसा एक छोटा बेटा है और मेरा घर तो बहुत छोटा है, मैं तुम्हें अपने घर में नहीं रख सकता। हाँ, मगर मैं तुम्हारे लिए भोजन ला दूंगा। नहीं अंकल, मैं अपना भोजन ढूंढ लूंगा, मगर मुझे रात से बहुत डर लगता है। फिर कबूतर वहाँ से चला जाता है। रोता हुआ मिट्ठू आगे बढ़ता है। फिर वो चिड़िया के पास जाता है। आंटी, आंटी, मेरे मम्मी पापा मर गए हैं। मुझे अपने घर में अकेले रात को बहुत डर लगता है। प्लीज़ आप मुझे अपने घर में रख ले। ऐसे नहीं डरते बेटा, दुख सुख ज़िंदगी में आते जाते रहते हैं। आप मेरे साथ मेरे घर चलें। मम्मा, ये कौन है? ये तो अभी बहुत छोटा है। कुकू बेटा, इसके मम्मा पापा मर गए हैं। ये अकेला बहुत डर रहा था, इसलिए मैं इसे अपने साथ ले आई। दोस्त, आपके साथ बहुत बुरा हुआ। मैं आपको अपने घोंसले में सुला लेता हूँ। क्या आप मुझसे दोस्ती करोगे? सबने मुझे डांटा, किसी ने मेरी मदद नहीं की। आप बहुत अच्छे हो। बेटा, किसी के पास जंगल में इतना समय नहीं है कि वो दूसरे को दे, लेकिन मैं तुम्हें बहुत प्यार से अपने बेटे की तरह रखूंगी। फिर उस रात मिट्ठू कुकू के साथ उसके घोंसले में सो जाता है। वो मीठी नींद सोता है क्योंकि आज उसे डर नहीं लग रहा था। फिर मम्मा चिड़िया कुकू और मिट्ठू को साथ लेकर भोजन लेने जाती है। फिर मम्मा चिड़िया जंगल में एक मिर्ची के पौधे के पास जाती है। बेटा, कुछ मिर्ची खा लो क्योंकि तोते मिर्ची बहुत प्रेम से खाते हैं। आंटी, मेरे पापा भी ये मिर्ची मेरे लिए लाया करते थे। ये मिर्ची मुझे बहुत पसंद है। छोटा मिट्ठू जी भर के मिर्ची खा लेता है। दोनों यहाँ खेलो, मैं दाना ढूंढ के ले आती हूँ। मम्मा जल्दी आना। फिर मम्मा चिड़िया दाना लेने चली जाती है। कुक्कू दोस्त, जब तक से आपकी मम्मा दाना लेने गई है, मैं नया घोंसला बना लेता हूँ और मैं उसी में सो जाया करूँगा। फिर दोनों छोटे पक्षी काम शुरू करते हैं। वो दोनों तिनके इकट्ठे करते हैं। सूखी घास और नरम नरम पत्तों से वो घोंसला बनाना शुरू करते हैं। जब मम्मा चिड़िया आती है तो उन्हें घोंसला बनाते देखकर बहुत खुश होती है। आह बच्चों, आपने तो बहुत सुंदर घोंसला बना लिया है। आंटी, मुझे सीखना है, मुझे सारे काम सीखना है। फिर मम्मा चिड़िया वो घोंसला उठा लेती है और दोनों बच्चों को लेके अपने घर जाती है। मिट्ठू अपने घोंसले में बहुत खुश था। आंटी, मिट्ठू बेटा, तुम भी मुझे मम्मा कह लिया करो, जैसे कुक्कू कहता है। ये सुनकर मिट्ठू रोने लग जाता है और अपने मम्मा चिड़िया के गले से लग जाता है। अरे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जन्म देने वाले से पालने वाला ज़्यादा महान होता है। प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।